मन मन।
इस वक्त हम लोग बिहार के छपरा जिला में मौजूद है। छपरा जिला का यह एक गांव है जहां पे एक चमत्कार फिर से हुआ। कुछ दिन पहले एक चमत्कार हमने आपको दिखाया था, लेकिन अभी उस चमत्कार पे थोड़ा सा संशय लटक गया है और उस लड़के का हो सकता है डीएनए टेस्ट भी हो, क्योंकि बहुत लंबा गैप के बाद उस लड़के, मतलब जब जो लड़का हमने देवरिया के जिस लड़के को दिखाया था वो लगभग पंद्रह साल बाद अपने घर वापस लौटा था, तो चेहरा चूंकि पंद्रह साल में बदल जाता है, तो वो अभी जांच का चर्चा का विषय बना हुआ है। लेकिन अभी छपरा में जो मैं आपको जिस घटना का जिक्र करने जा रहा हूं वो हाल फिलहाल में अभी हुआ है। दरअसल लगभग दो से तीन साल पहले इस बच्चे को, इस बच्चे का चेहरा दिखाइए, तीन साल पहले 2020 में इस बच्चे को सांप काट लिया था, पीठ पे कहीं पे सांप काटा था और सांप काटने के बाद इनके घर वालों ने इनका अंतिम संस्कार सांप काटने के बाद जिस तरह से करते हैं वो किया और उसके बाद तीन साल बाद ये वापस लौट के आए हैं।
तीन तीन साल पहले।
ये चमत्कार नहीं तो और क्या है। बाकी एक कहावत हमारे गांव में कि जब सारी उम्मीदें खत्म हो जाती हैं तो भगवान का ऊपर वाले का भरोसा होता है। तमाम चीज़ें हैं, तो हम अभी बच्चे की तबीयत खराब है तो इससे हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे, सिर्फ नाम नाम पूछेंगे और क्या हुआ था थोड़ा सा बस पूछेंगे। बाबू क्या नाम है आपका?
आजा आजा भगत।
राजा भगत। अच्छा, एक चीज़ और इनके में कॉमन है कि इनके पिताजी बता रहे हैं कि बचपन से ही थोड़ा सा मतलब कि बोलने में इनको दिक्कत होती है, तुतलाते हैं, तो वो अभी भी ये तो, तुतलाहट इनकी है, तो वो भी कंफर्मेशन है कि ये इन्हीं का बेटा है। और हालांकि तीन साल में चेहरा बहुत ज़्यादा नहीं बदलता है, हल्का फुल्का बदलता है, तो
जी हाँ बदलते ही हैं। साल में बदल जाता तो तीन साल में क्यों नहीं बदलेगा जी?
और हल्का फुल्का बदलता है, लेकिन बिल्कुल सब लोग को बच्चा पहचान रहा है।
जी हाँ।
क्या नाम हुआ आपका?
शंकर भगत।
अच्छा, तो आप इनके पिताजी हैं।
जी हाँ।
क्या हुआ था तीन साल पहले, क्या हुआ था?
तीन साल पहले वही जो घर में सोआ हुआ था, इसको सांप ने डस लिया, हम लोग को मालूम नहीं।
हम्म
बाद में हॉस्पिटल ले गया, इसका बाद बोला हॉस्पिटल ये बाँचा नहीं है, इसको दफना दो।
हम्म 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 दफनाए थे या फिर नदी में?
हम लोग ले गया, दफना दिया, दफना कर चला आया। वही तो दफनाना वही होता है जो केला के थम पर दफना दिया जाता है।
अच्छा अच्छा।
ये नहीं जो चीता पर सजा दिया है, ये भी बात नहीं है।
हम्म हम्म
उसको केला के थम पर डाल दिया जाता है, जिसको कीड़ा छूता है वो केला के थम पर डाला जाता है।
हम्म तो केला के थम पे आपने कहाँ पे डाल के दहवाया था?
सारंगपुर में आए थे,
अच्छा, कौन सी नदी थी?
गंडक नदी है।
गंडक नदी।
जी हाँ।
उसके बाद से फिर क्या हुआ?
उसके बाद क्या हुआ, हम लोग शांति हो गई। इसका बाद में वो दो चार दिन हुआ।
आप लोग संतोष कर गए थे कि हमारा बेटा अब नहीं है।
जी हाँ, जब मिल गया तो हमको खुशी है।
हाँ।
और टोटल को इसका क्रियाक्रम टोटल हो गया है,
क्रियाक्रम सब कुछ कर दिए।
हम्म
मगर अब वापस आ गया तो हम लोग खुशी हैं। और क्या, जी हाँ, है आपस तो क्यों नहीं खुशी होंगे।
हम्म बेटा वापस आ गया। हम्म क्या नाम है आपका?
बहुत खुशी है, बहुत खुशी। विनोद विनोद भगत।
विनोद भगत। आप क्या लगते हैं बच्चे के?
ये हमारे मतलब हमारे छोटे भाई का लड़का है, भतीजा है।
भतीजा है।
हाँ।
अच्छा, तो तीन साल पहले जब मतलब कि इस बच्चे की मृत्यु हो गई थी तो आप लोगों ने इनको, आप भी मतलब थे उस वक्त?
हाँ, उस समय हम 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 थे ना वहाँ पे सारन पे ले गए, फिर केरा के वो बना करके फिर वहाँ पे उसको भगा दिए वहाँ से।
हम्म
एक झंडी उंडी इसका पूरा नाम पता लिख करके कफन पे और फिर पूरा लिख करके भेज दिए थे।
हम्म हम्म। अच्छा ऐसा क्यों किया जाता है? मतलब कि नाम उम लिखा है, उम्मीद रहती है क्या कि हो सकता है कि
उम्मीद रहती है ना इसीलिए ना हैं?
हाँ हाँ।
ऐसा मतलब हमने सुना हूँ हैं?
एक मिनट चाचा मैं आ रहा हूँ आ रहा हूँ।
हम लोग हम
जिसको
इधर आ जाइए इधर आ जाइए।
सुना है कि
छू देते हैं, जिसको नाव देखता छूते हैं, उसको केला के थम पर दबाया जाता है, माटी मजिल नहीं किया जाता है, ठीक है?
हम्म हम्म हम्म।
परंपरा का बात है, ठीक है?
उसको
उसको जी हाँ पुरानी है ये है।
पुरानी परंपरा है। अच्छा इससे ये रहता है
कराया भी नहीं जाता।
गड्ढा में नहीं डाला जाता है इसको, उसको दहला दिया जाता है।
कि हम्म उससे उम्मीद रहती है कि मतलब वापस आ-
ये आइंदा भविष्य के आपस आने को जुग रहती है, ठीक है?
हो सकता आ आए आ सकता है इसीलिए हाँ।
तो वही चमत्कार है, दूसरा है क्या?
हम्म।
चमत्कार है।
ये बच्चे की माता जी हैं आप। जब बच्चे को आप देखी मतलब तीन साल बाद अचानक से तब तो आप तो रोने लगी होंगी।
हाँ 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 और अथी लेलक हमरो गल बाज गइल।
हाँ? अच्छा।
जी हाँ।
खुश हैं आप?
सब खुश है हाँ खुश है।
अच्छा तुरंत पहचान ली होंगी।
हाँ हाँ।
क्या मतलब क्या रिएक्शन था आपका? जैसे देखी आप बाबू को तो फिर क्या मतलब क्या बोली?
हाँ। का बोले बेटा और का बोले?
हाँ। आ गई ल।
आ गइलन हाँ।
खोजते अपने आप को खोजते हुए आया।
अच्छा ये तो इसको पता था कि हमारा गांव मतलब कि
नहीं, बहुत दूर से भटकता है,
नहीं इसको पता नहीं था।
हाँ।
बहुत दूर से भटक रहा है, ठीक है।
हाँ।
मगर जो साधु मर गया, छः महीना से भटक रहा है, मर किसी के जी हाँ, इधर उधर भटक रहा है।
अच्छा इधर उधर भटक रहा था। कैसे पता चला बाबू, कैसे पता चला कि तुम्हारा गांव यहीं पे है?
चंचलिए में गाँव पड़ेगा।
अच्छा चंचलिया, ये पता था कि चंचलिया मेरा गांव है, पहले से ही पता था। अब भाई म- तीन साल पहले तो अ, बच्चा बहुत छोटा नहीं था।
साधु
हाँ
पूजा पर सब लेकिन नाम गाँव के पंडित जी मरे के मर गनी नु
ना सत्रह
हाँ
तो कहनी नु बच्चा अपना घर चल जाओ तो हम तो अपन बेटा बना के रखत नहीं हम ना रहे तो तारा के
हाँ।
जिसका दिमाग नहीं काम।
कुछो न कुछो कोई कह दे अपन बे- ब- बच्चा चल जाए अपना घर।
अच्छा जो पाए थे वो बोले इनको बेटा बना के रखे थे।
हाँ। हाँ कि चल जाए बच्चा नहीं तो हम मर जाए तो तारा के कोई मारी पीटी गरियाई कि तोर छपरा जिला बा सब लिखल रहलक ह केरा के अथी पर नाम गाम सब उ कह के चल जाई रहा।
अच्छा। हम्म
तो आके भटकते भटकते आयल फरदनपुर बाजार अथी में गिरत लगे फूल चढ़ाए जात लक तो जाए तो बैठलक लोग कि बैठी भगत जी बैठी भगत जी।
हम्म हम्म
अभी यहाँ तो धकबका गल काहे कहतनी एगो ना नया जन्म होखेला लड़का के तो उ जल्दी धकबकाला ना जी।
हम्म हम्म
तब गइल चाचा वहाँ कल लगे तो कहतनी ए चाचा हमहूँ चल भर जाके धो के आय बाबा उतना बीच में ना खोलो आई का कहत तब जाके लेलन तो पापा को उनका गल तो पापो के जाते धऽ लेलक पजामे।
हम्म हम्म
चाचा पापा हम चलम घर हम इतना दिन से खोजत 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 हमरा के साधु जेने तेने ले गेल भटका के भटका के आ तब हमरा के छोड़ देलक तो हम भटक भटक के चल अइनी।
अच्छा।
अच्छा बाबा आपके बहुत ज़्यादा उम्र हो गई बा तो ए तरह के घटना आपके समय में कबो औरो भइल रहल है?
अब भइल नहीं कि बहुत सुनले बानी सब तब न केरा के थम पर एकरे दबावल गइल।
हम्म।
ये ऐसन ऐसन साधु के हम सुनले बानी जिया देले बा वही केरा के थम पर एकरा के दबावल गइल हो सकता है हमरा भाग में तो।
हम्म। हम्म। हम्म, भाग रहल तो वापस चलिए आपके का लगी हैं?
हाँ। पोता लागी।
अच्छा पोता लगी हैं।
हम्म।
तो आप सोचिए कि यह बच्चा जो है, लेकिन इसके पहले जो मैंने वीडियो कवरेज किया था देवरिया वाला, वहाँ पे मामला थोड़ा दूसरा है। वहाँ पे थोड़ा सा वो जांच का विषय है, क्योंकि वो लड़का जो है कई जगह पे यही बात कह के रुका कि हालांकि मैं भी कंफ्यूज हो गया और उसके बहकावे में आ गया, और मैं इस गलती को स्वीकार करता हूँ कि मतलब वहाँ पे मुझे थोड़ा सा और ज़्यादा उसके बारे में रिसर्च करना चाहिए था। और अभी भी नहीं नहीं सर, मैं इस बच्चे को बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ, नहीं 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 सुनिए, मैं इस बच्चे को बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ, क्योंकि पंद्रह साल में और तीन साल में अंतर होता है।
ना ना पहले कैमरा करे था कैमरा करे।
तीन साल में ये लड़का का हुलिया नहीं बदला होगा, थोड़ा बहुत बदला होगा, लेकिन पंद्रह साल में अब ये लड़का जब इतना बड़ा कोई लड़का रहे और फिर मेरे इतना बड़ा, तो कोई पहचान नहीं पाएगा अगर अचानक से देखे तो।
थोड़ा बहुत नहीं पाएगा नहीं पाएगा।
वहाँ पे वो दूसरा मामला है और ये दूसरा मामला है, और यहाँ पे बहुत कुछ कॉमन है।
जी हाँ।
तो यहाँ पे जो जो भी चीज़ें आप देख रहे हैं वो मैंने यहाँ के गांव के आसपास के लोगों से भी पता किया, अन्य लोगों से भी, तो वो बिल्कुल हकीकत है। हालांकि ये लोग भी मीडिया वालों से काफ़ी ज़्यादा परेशान हुए हैं, परेशान हुए हैं, मीडिया वाले आके परेशान किए हैं।
जी हाँ बहुत ज़्यादा हम लोग परेशान हैं। जी हाँ बहुत ज़्यादा।
क्या कह रहे थे?
पर डे दस आदमी तो पर डे आ रहा है।
हम्म, क्या कहे थे लोग?
वो लोग बोल रहे हैं, क्या बोलेंगे, नाम पता पूछ रहे हैं, जांच कर रहे हैं, हो गया कहानी।
हम्म हम्म हम्म
क्या करेंगे हम लोग, जवाब ही ना देंगे, क्या करेंगे?
हम्म
जो जुड़ता मिलता है वो क्या कीजिएगा, परेशान हो रहे हैं पर डे।
परेशान भी करते हैं सब।
यही बिजनेस है, हम कहीं ड्यूटी नहीं जाना है इसी के चलते। महाराज
हम्म, नहीं नहीं, तो मतलब मीडिया वाले आए तो वो भी थोड़ा सा संवेदना का परिचय जरूर दें। आप आइए, कवरेज कीजिए, जानकारी लीजिए, लेकिन थोड़ा सा संवेदनशील बन के, आ, मतलब कि वहाँ पे आपके टीआरपी के चक्कर चक्कर में, आपके व्यू के चक्कर में कोई आहत ना हो, इस बात का आपको ध्यान देना पड़ेगा। बाकी मैं एक बार फिर से कहूँगा कि ये चमत्कार नहीं तो और क्या है। आप सोचिए कि एक लड़का जो कि तीन साल पहले जिसको सर्पदंश की वजह से आ, डॉक्टर ने मृत घोषित कर दिया, उसके बाद से फिर इनके घर वालों ने इनका अंतिम संस्कार कर दिया और अंतिम संस्कार के एवज में उन्होंने आ, केले के पेड़ पे इनको बांध के, मतलब कि जो भी वो वहाँ पे रख के और नाम पता लिख के दहवा दिया गया गंडक नदी में।
जी हाँ
उसके बाद से फिर इनको कोई साधु, कोई पंडित जी या फिर कोई पाते हैं और इन इस बच्चे का पालन पोषण करते हैं, लेकिन वो पंडित जी ज़्यादा दिन तक
नहीं बच पाए,
ये लोग बता रहे हैं कि वो मरने वाले थे, तो तभी उन्होंने इस बच्चे को बता दिया कि तुम्हारा यहाँ घर है, ऐसे इस ज़िले में है और तुम चले जाओ, क्योंकि मेरे मरने के बाद पता नहीं तुमको तुम्हारा ख्याल यहाँ के लोग रखेंगे कि नहीं रखेंगे। तो ये सारी बातें थी। हालांकि बच्चा बहुत बीमार है, इसीलिए हमने इससे बहुत ज़्यादा बातचीत नहीं की, सिर्फ इसका नाम पता हमने पूछा। बाकी माता जी पर इनकी हूबहू अपने बेटे, कोई भी माँ अपने बेटे को कोई ना पहचान पाए, लेकिन माँ पहचान लेती है, बाप पहचान लेता है, और यहाँ पे तो सब, लगभग सभी लोग पहचान रहे हैं।
सभी लोग पहचान रहे।
तो आ, मैं जब इस घटना के बारे में सुना तो मुझे भी बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि अगर इस तरह से मतलब कि एक तरह से आप ये उम्मीद छोड़ दें कि हमारा बेटा मर चुका है, उसका अंतिम संस्कार कर दें, फिर अचानक से आपका बेटा लौट के आए तो कोई भी माँ बाप रहेगा तो उस खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। तो इस ऐसी घटना के बारे में आप क्या सोचते हैं और ऐसी घटना आपके पास अगर हुई हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए मुद्दे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।